आरजेरी अध्यक्ष लालू कुसाब यादव के समधी चंद्रिका राय ने लालू की लाल्टेन को नितीश कुमार के तीज से फोडने का मनमरा लिया है। बिहार विधाल समद चुनाव के नस्दीक आने के साथी एक बार फिर ये अटकले तेज हो गई है कि लालू की बहुत अश्वर्य राय इस बार चुनावी मैदान में अपनी ही परिवार की विरुत मुकाबले में रहे थी। बिहार की राजडिती में एक बड़ा फेर बदल तब हुआ जब राष्ट्री जनता दल की अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव के समदी चंद्रिका राय ने आर जेडी छोड़ सीम नितीश कुमार की पार्टी जनता दल यूनाइटेट जोइन कर ले। जेडी उजोइन करने के बाद ही उन्होंने संकेत दे डाला था कि उनकी बेटी तेश प्रताप यादव के खिलाब विधान सभचुनाव लड़ सकती है। आज लालू परिवार और समधी चंद्रिका राय के कुन्मे के बीश तलखी किसी से चुपी नहीं है। वहां से एश्वर्या उनकी खिलाब चुनाव लड़ेंगे। पिलाब एश्वर्या की पती तेश प्रताप महुआ से विधायक है और उनके छोटे भाई तेजस्वी यादव रागुपुर्च छेत्र का प्रतिमिद्व करते हैं। संबब है कि जेडियू लालू प्रसाद यादव को जटका देने के लिए एश्वर्या राय को महुआ विधाल सभा सीट से तेश प्रताप यादव के खिलाब उतार सकती है। जुलाई में तेजस्वी ने एश्वर्या की चचेरी बेहन डॉक्टर करिश्मा को आरजडी में शामिल किया था। ऐसे में बहुत संबब है कि एश्वर्या राय की खिलाफ आरजडी उनहीं की चचेरी बेहन को मैदान में उतार सकती है। मुसीबत तो तब पैदा होगी जब एश्वर्या तेजप्रताफ के चुनाव छेत्र में मैदान में कुछ जाएंगी। लालुपिसाद यादव के बड़ी बेटे तेजप्रताफ यादव के साथ चंद्रिका राय की बेटी एश्वर्या राय की शादी हुए। लेकिस शादी के महस छे महीने की भीतर ही तेजप्रताफ यादव ने तलाग का मुकद्मा दायर कर दिया। इसके बाद लंबे समय तक एश्वर्या राय ससुराल में रही। बाद में उन्हें ससुराल से बाहर कर दिया गया। फिलहाल को अपने माता पिता के साथ रहती है। इस घटना के बाद से ही दोनों परिवारों के बीश तलखी लगतार बढ़ती गई है। आश्वर्या राय ने भी अपनी सास, रावरी देवी और ननत, मीशा भार्ती पर प्रतार्ना का आरूप लगाया था। और उन पर मार पीट कर घर से निकालने का मामला तर्च करा रखा है। कई बार आश्वर्या को लेकर लालू पलिवार में मचे जगडे को सडको पर भी देखा गया है। साथ ही हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले।